Hello everyone, welcome back to my channel. आज की कहानी हमारी pati patni ki kanjusi. एक शहर में बहुत ही कंजूस पति पत्नी रहते थे। कंजूस इतने थे कि हर रात खाने के वक्त किसी ना किसी दोस्त या रिश्तेदार के घर पहुंच जाते थे। अचानक देखते हुए पूछे जाने पर कि क्या वह दोनों भोजन करेंगे, तो झट से उनके साथ खाने पर बैठ जाते थे। अपनी छुट्टियां मनाने कभी दूसरे के घर डेरा डाल देते और खूब मस्ती करते। अपनी खातिरदारी करवाना और रोज़ नए नए पकवान की फरमाइश करना तो अपना हक समझते थे। लेकिन जब कोई उनके घर आने की बात करता तो कोई ना कोई वजह बता के उन्हें टाल देते थे। एक दिन उनकी बुआ और उनका परिवार बिना बताए उनके घर पहुंच गया। काफ़ी देर गप्पे मारने के बाद कंजूस पति पत्नी को लगा कि अब तो रात का खाना खिलाना ही पड़ेगा, मगर उनका कंजूस मन उन्हें खर्च करने से रोक रहा था। तभी पति को एक उपाय सूझा। बुआ की तरफ देखकर पत्नी से बोला, आज बुआ बहुत दिनों के बाद घर आई हैं, तुम जल्दी से और कुछ नहीं तो दाल चावल और साथ में मटर पनीर बना लो। मटर पनीर का नाम सुनते ही पत्नी परेशान हो गई और बोली, मटर पनीर पर इतना खर्च। मन ही मन बड़बड़ाती हुई पत्नी जी रसोई में जा घुसी। पीछे से पति महादेव भी पहुंच गए और अपनी योजना सुनाने लगे। देखो, तुम सिर्फ दाल चावल बना लो, लेकिन इन्हें ऐसा लगना चाहिए कि जैसे हम इन्हें मटर पनीर खिलाना चाहते हैं। पत्नी को कुछ समझ में नहीं आया तो पूछा, यह कैसे होगा? हम परोसेंगे तो दाल चावल, पर उन्हें लगेगा कि हम उन्हें मटर पनीर खिलाना चाहते हैं। पति ने अपनी योजना बताई और ऐसा करना कि रसोई में जाकर दाल चावल बना लो, जब तैयार हो जाए तो मुझे आवाज़ लगाना कि खाना तैयार है, आप टेबल पर प्लेट लगा लो।
पत्नी ध्यान से सारी बात सुनती रही और आगे की योजना सुनने को बेताब होने लगी। तब पति ने अपनी असली योजना बताई, जब मैं प्लेट लगा चुका रहूँगा तब तुम एक खाली कटोरी किचन के फर्श पर गिरा देना। तब मैं पूछूँगा कि क्या गिरा, तो तुम जवाब देना, मटर पनीर की कढ़ाई गिर गई। अब मटर पनीर बचा नहीं तो दाल चावल ही खाना पड़ेगा। योजना अनुसार पत्नी दाल चावल बनाने लग गई और कुछ देर बाद पति को आवाज़ लगाई, खाना बन गया है, आप टेबल पर प्लेट लगा दो। पति उठा और अलमारी से प्लेट लेकर टेबल पर लगाने लगा। तभी धड़ाम से कुछ बर्तन गिरने की आवाज़ आई। पति ने पूछा, क्या गिरा दिया? पत्नी की तरफ से कोई जवाब ना मिलने पर रसोई में भाग के गया और रसोई में दाल का पतीला ज़मीन पर गिरा पड़ा था। दोनों पति पत्नी को मानो जैसे सांप सूंघ गए हों। जब दाल ही गिर गई तो मटर पनीर का बहाना भी फेल हो गया। बड़े ही दुखी मन से उनको बाजार से दाल और मटर पनीर मंगाना पड़ा और बुआ और उनके परिवार वालों को खिलाना पड़ा। देखा आपने, ऐसे एक कंजूस को लेने के देने पड़ गए। चले थे पैसे बचाने और बाजार से खाना मंगवाने पर दुगना पैसा खर्च करना पड़ा। हेलो, आगे और भी ऐसी कहानियाँ देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।